Welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम Microeconomics, international economics और statistics से रिलेटेड कुछ MCQs हैं उनको हम सोल्व करेंगे। आज का हमारा सबसे पहला जो प्रश्न है, demand for a commodity refers to, वस्तु की जो मांग है वो किसको दर्शाती है? वस्तु की आवश्यकता को, या फिर वस्तु की इच्छा को, या वस्तु की वह मात्रा जो किसी कीमत पर निश्चित समय में मांगी जाती है। और फिर लास्ट हमारा है quantity demanded of that commodity. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जो डिमांड है वो क्या दर्शाती है? किसी पर्टिकुलर प्राइस पर कितनी क्वांटिटी जो है वो डिमांड की जाती है। नेक्स्ट हमारा सेकंड है, which among the following statement is incorrect. निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है, ये हमको दर्शाना इसमें। तो इसमें हमारे पास में चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन को आप एक एक बार देख लीजिए। सबसे पहला जो हमारा ऑप्शन क्या है कि जो रेखी मांग वक्र होता है वहां पर पांच प्रकार की जो मांग की लोच की श्रेणियां होती हैं उसको हम दर्शा सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। उसके बाद में if two demand curves are linear, दो डिमांड कर्व वो रेखी मांग वक्र हैं और दोनों एक दूसरे को एक बिंदु पर काटते हैं, तो वहां पर मांग की लोच जो होती हैं वो एक तरह से क्या होती हैं, सेम होती हैं। इस तरीके से हमारे पास में चार ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है। तो इसमें जो हमारा सही आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड। ये इनकरेक्ट पूछा हुआ है कि निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है, इनकरेक्ट है, गलत है। नेक्स्ट हमारा है तीसरा, if the demand for a good is inelastic an increase in its price will cause the total expenditure of the consumers of the good to, मतलब किसी वस्तु की मांग की लोच जो वो कैसी हैं, इनइलास्टिक हैं, बेलोचदार हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर वस्तु की कीमत में वृद्धि होती है तो वस्तु पर किया जाने वाला जो खर्चा है, टोटल एक्सपेंडिचर, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए मांग अगर इनइलास्टिक है, बेलोचदार होती है, तो क्या होता है, कीमत बढ़ने पर खर्चा बढ़ेगा, इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, The horizontal demand curve parallel to x-axis implies that the elasticity of demand is, कि एक मांग वक्र जो है वो क्या है, एक्स अक्ष के समानांतर है, जिसको हम हॉरिजॉन्टल कह सकते हैं, क्षैतिज कह सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में डिमांड जो एलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है, मांग की कीमत लोच है, वो किस प्रकार की होगी, परफेक्टली, जैसे इलास्टिक डिमांड करो हमारा, तो जो एलास्टिसिटी है, मांग की कीमत लोच है, वो कैसी होगी, अनंत, ई इक्वल टू इनफाइनाइट जिसको हम कह सकते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट है an individual demand curve slopes downward to the right because of the, एक व्यक्तिगत मांग वक्र जो होता है वो कैसा होता है, नीचे की ओर गिरता हुआ, डाउनवर्ड ऋणात्मक ढाल का होता है, नीचे की ओर गिरता हुआ होता है। तो क्यों होता है, उसके क्या कारण है? सबसे पहला जो कारण हमारा है because of law of diminishing marginal utility, सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम के कारण, तो ये बिल्कुल सही है। Substitution effect of decrease in price, वस्तु की कीमत में कमी का जो प्रतिस्थापन प्रभाव है वो भी सही है। Income effect of fall in price, वस्तु की कीमत में कमी का जो आय प्रभाव है, ये तीनों ऑप्शन सही हैं, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ, उपरोक्त सभी चारों सही हैं। नेक्स्ट है income elasticity of demand is defined as the responsiveness of, कि जो मांग की आय लोच है उसको हम किस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं। तो आय की लोच क्या दर्शाती है, आय में परिवर्तन होने से वस्तु की मांगी जाने वाली मात्रा, क्वांटिटी डिमांडेड जो है उसमें कितना चेंज होता है, इनकम में चेंज होने से डिमांड में कितना चेंज हो रहा है, इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट। अगला है the supply of a good refers to, किसी वस्तु की पूर्ति जो होती है वो किसको दर्शाती है, तो पूर्ति का मतलब क्या हो गया एक तरह से quantity of the good offered for sale at particular price per unit of time, मतलब किसी एक निश्चित समय में कीमत पर, निश्चित कीमत पर, पर्टिकुलर प्राइस पर किसी वस्तु की वह मात्रा जो बिक्री के लिए तैयार होती है उसको हम क्या कहते हैं, सप्लाई कहते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट है in the short run when the output of a firm increase its AFC, जब अल्पकालीन समय में फर्म का जो उत्पादन है वो अगर बढ़ता है तो ऐसी स्थिति में AFC एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट, औसत स्थिर लागत क्या होती है, तो देखिए औसत स्थिर लागत जो होगी वो हमेशा क्या होगी, उत्पादन बढ़ने के साथ साथ में घटती जाती है, क्योंकि इसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, T F C upon Q करके, इसलिए हमेशा ए एफ सी उत्पादन बढ़ने के साथ में क्या होगी, कम होगी, डिक्रीज होगी, ठीक है, इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट है ninth, the cost of one thing in terms of the alternative given up, किसी वस्तु की जो लागत है उसकी जो वैकल्पिक मात्रा के रूप में हम जो त्याग करते हैं उसको एक तरह से क्या कहा जाता है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहा जाता है, अवसर लागत कहा जाता है, इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट है tenth, Assume that consumer income and the number of sellers in the market for good X both falls. मतलब किसी वस्तु की जो उपभोक्ता हैं उनकी आय और वस्तु के जो विक्रेता हैं सेलर्स, दोनों क्या हो जाते हैं, एक तरह से कम हो जाते हैं। Based on this information we can we can conclude with certainty that the equilibrium, कि इन उपरोक्त सूचनाओं के आधार पर हम क्या कह सकते हैं कि जो संतुलन है, इक्विलिब्रियम है, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए ये हमारा डिमांड कर्व और ये हमारा सप्लाई कर्व है, ये होता है इक्विलिब्रियम। अब देखिए कंज्यूमर की इनकम अगर कम हो जाती है तो आय कम होने से मांग क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, इसलिए मांग वक्र क्या होगा, नीचे की ओर शिफ्ट हो जाएगा। इसी तरीके से जो सेलर से नंबर ऑफ सेलर से वो भी कम हो गए हैं, तो इससे वस्तु की जो पूर्ति होगी वो क्या होगी, कम हो जाएगी, तो पूर्ति वक्र हमारा क्या होगा, इधर आ जाएगा। इसी स्थिति में हम देखते हैं कि जो क्वांटिटी है वो एक तरह से क्या हो जाएगी, संतुलन की जो मात्रा है वो क्या होगी, कम होगी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, option fourth, quantity will decrease, जो इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है वो कम होगी। नेक्स्ट है eleven, the economics objection to monopoly rest on which of the following grounds, कि जो अर्थशास्त्री हैं वो एकाधिकार की जो आलोचना करते हैं वो किस आधार पर एक तरह से करते हैं। फर्स्ट हमारा क्या है, there is a transfer of income from consumers to monopolist, मतलब जो उपभोक्ता की इनकम होती है वो एकाधिकारी की ओर हस्तांतरित हो जाती हैं। तो ये बिल्कुल सही है कि एकाधिकारी क्या करता है, अपनी वस्तु की जो कीमत है वो ज्यादा ले लेता है। दूसरा क्या है, there is welfare loss and resources tend to misallocate under monopoly, कि जो संसाधन है उनका सही से वितरण नहीं हो पाता है एकाधिकार की स्थिति में। तो ये दोनों कथन जो है वो सही हैं। जो संसाधन है, रिसोर्सेज हैं, उनका अच्छे से जो एलोकेशन है, वितरण है, आवंटन है, वो कहाँ पे होता है, परफेक्ट कंपटीशन में होता है, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में होता है, जबकि मोनोपोली में नहीं होता है। तो ये दोनों स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा, option fourth, both A and B are correct. Next हमारा है twelfth, In which of the following market structure is the degree of control over the price of its product by a firm very large? बाजार के किस रूप में वस्तु की कीमत पर नियंत्रण एक तरह से आ, फर्म का होता है, पूर्ण रूप से फर्म का किस बाजार में वस्तु की कीमत पर नियंत्रण होता है, तो कौन सा मार्केट है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो मोनोपोली मार्केट होता है उसमें जो सेलर हैं, उत्पादक हैं, उसका वस्तु की कीमत पर पूरा नियंत्रण होता है। नेक्स्ट है thirteenth, Demand for factor of production is, जो उत्पादन के साधन होते हैं उनकी मांग किस प्रकार की होती है? सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा इनमें से? डेरिव डिमांड। जो उत्पादन के साधन उनकी मांग क्या होती है? व्युत्पन्न मांग होती है। मतलब इन साधनों का प्रयोग जिन वस्तुओं के उत्पादन में किया जा रहा है उन वस्तुओं की मांग के ऊपर जो फैक्टर से उनकी डिमांड डिपेंड करती है। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट हमारा है fourteenth, number of times a unit of money changes hands in the course of a year is called. एक वर्ष में मुद्रा की एक इकाई जो है जितने लोगों के हाथों से गुजरती हैं उसको एक तरह से क्या कहा जाता है? मुद्रा का चलन वेग कहा जाता है, मुद्रा की संचलन गति कहा जाता है, वेलोसिटी ऑफ मनी। इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है fifteenth, the producer's demand for a factors of production govern by the dash of that factor. मतलब उत्पादन के जो साधन है, producer demand for a factors of production, उत्पादन के साधनों की जो मांग है वो उत्पादक द्वारा की जाती हैं। ठीक है, तो एक तरह से किसके ऊपर डिपेंड करती हैं? उनकी मार्जिनल प्रोडक्टिविटी कितनी, उनके सीमांत उत्पादकता के आधार पर की जाती हैं। इसलिए सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है sixteenth, under conditions of perfect competition in the product market, की जो वस्तु बाजार है उसमें पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में निम्न में से कौन सी कंडीशन होती है? MRP equal to VMP या एमआरपी वीएमपी से ज़्यादा होता है या वीएमपी एमआरपी से ज़्यादा होता है या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A, MRP equal to VMP. देखिए एमआरपी निकालने के लिए क्या किया जाता है? एमआरपी इक्वल टू होता है एमपीपी इंटू एमआर, और वीएमपी निकालने के लिए क्या किया जाएगा? एमपीपी इंटू प्राइस या एआर हम कह सकते हैं। और परफेक्ट कंपटीशन में जो प्राइस है एआर है वो किसके इक्वल होता है? एमआर के इक्वल होता है, दोनों इक्वल होते हैं। इसलिए एमआरपी और वीएमपी ये भी क्या होते हैं? दोनों एक दूसरे के इक्वल होंगे। नेक्स्ट हमारा है seventeenth, which among the following statements is incorrect. निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? चार ऑप्शन हमारे पास में दे रखे हैं, ये हमारा Statistics वाला जो पार्ट है उससे रिलेटेड है। तो चार ऑप्शन एक एक बार आप रीड कर लीजिए और फिर इसका जो सही आंसर है वो हम देखते हैं। तो देखिए निम्न में से कौन सा कथन गलत है? जो स्टैंडर्ड डेविएशन है, प्रमाप विचलन है, वो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन हमारा जो सी ऑप्शन है कि जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो कैन बी नेगेटिव, कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। नेक्स्ट है tenth, One of the methods to find out mode, जो मोड होता है, बहुलक होता है, उसको ज्ञात करने के लिए निम्न में से हम कौन सी मेथड का यूज करते हैं। तो देखिए जो मोड होता है जेड इक्वल टू हमारा एक फॉर्मूला होता है, जब हमारे पास में मीडियन और मीन दोनों दे रखे होते हैं हम कैसे निकालते हैं, three into median minus two into x bar mean. इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा है nineteenth, which among the following statement is incorrect. निम्न में से कौन सा कथन जो है वो गलत है, वो हमको बताना है। चार ऑप्शन हमारे पास में दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन को आप एक एक बार देख लीजिए कि इंडेक्स नंबर जो होता है वो रिलेटिव मेजरमेंट होता है, in fact all index number are weighted, फिर theoretically the best average in construction of index number is geometric mean. तो ये सारे जो स्टेटमेंट है वो सही है। नेक्स्ट हमारा क्या है, it is not possible to shift the base if it is the case of fixed base index. तो देखिए जो हम इंडेक्स नंबर निकालते हैं उसका बेस अगर फिक्स होता है, कोई एक स्थिर आधार वर्ष होता है, तो उसको हम बदल सकते हैं, ठीक है। इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। ये जो स्टेटमेंट है वो एक तरह से क्या है, गलत है। नेक्स्ट हमारा है twenty, mean deviation can be calculated from. जो माध्य विचलन होता है उसको हम क्या कर सकते हैं, समांतर माध्य, मीन, माध्यिका, मीडियन, बहुलक, मोड, तीनों से कैलकुलेट कर सकते हैं। इसलिए जो सही आंसर वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा है scatter diagram is used to study. जो स्केटर डायग्राम होते हैं वो अर्थशास्त्र में, सांख्यिकी में किसकी स्टडी करने के लिए यूज किए जाते हैं। तो देखिए स्केटर डायग्राम का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, दो श्रेणियां होती हैं उनके बीच में कोरिलेशन, जो सहसंबंध गुणांक होता है उसका माप कर सकते हैं, ठीक है। जैसा कि आपने अगर थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ा होगा तो स्केटर डायग्राम हम ऐसे बहुत सारे जो पॉइंट्स होते हैं उनको हम दर्शाते हैं जो सहसंबंध ज्ञात करने के लिए प्रयोग किया जाता है कोरिलेशन के लिए। इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है 22, coefficient of correlation is significant if. जो सहसंबंध गुणांक है वो सार्थक सिग्निफिकेंट कब कहलाता है, तो उसके लिए हमारे पास में कंडीशन होती है कि जो सहसंबंध गुणांक है आर है उसका हम कंपैरिजन करते हैं किसके साथ में, प्रोबेबल एरर के साथ में, संभाव्य विभ्रम के साथ में। प्रोबेबल एरर को हिंदी में क्या कहते हैं, संभाव्य विभ्रम। और जब सहसंबंध गुणांक का मान संभाव्य विभ्रम के छह गुने से ज्यादा होता है तो जो कोरिलेशन होता है सहसंबंध गुणांक उसको सिग्निफिकेंट सार्थक माना जाता है। इसलिए सही आंसर हो जाएगा हमारा option C, R is greater than six times of probable error, कि जो सहसंबंध गुणांक है वो संभाव्य विभ्रम के छह गुने से ज्यादा होना चाहिए।
नेक्स्ट हमारा है twenty three, which statistical measure helps in measuring the purchasing power of money. का निम्न में से कौन सा सांख्यिकी माप जो है वो मुद्रा की क्रय शक्ति को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो देखिए मुद्रा की क्रय शक्ति परचेजिंग पावर को मेजर करने के लिए, मापने के लिए इंडेक्स नंबर जो सूचकांक होते हैं उसका प्रयोग किया जाता है। इसलिए सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, option B index numbers. Next है twenty four, Fisher index number is. Fisher का जो सूचकांक होता है वो क्या होता है, लेस्पेयर और पाशे का अरिथमेटिक मीन होता है, या फिर दोनों का हार्मोनिक मीन होता है, या फिर ज्योमेट्रिक मीन होता है। तो देखिए फिशर का जो इंडेक्स नंबर होता है वो लेस्पेयर और पाशे दोनों का अगर हम मल्टीप्लाई करके अंडर रूट निकाल दें, जो एक तरह से किसको बताता है, ज्योमेट्रिक मीन को। ठीक है, ये हमारा ज्योमेट्रिक मीन आ जाता है, गुणोत्तर माध्य हिंदी में कहा जाता है। तो इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, फिशर का जो इंडेक्स नंबर है वो क्या होता है, geometric mean of Laspeyres and Paasche index number. Next हमारा है twenty five, which among the following is not correct. तो निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है। चारों कथन को एक एक बार आप स्टडी कर लीजिए, चारों पढ़ लीजिए एक बार, फिर इनमें से अपन को बताना है कि कौन सा सही नहीं है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, inflation decrease the nominal value of wages and while the real value increase. कि जब इन्फ्लेशन आता है तो उससे क्या होता है, जो मुद्रा की वास्तविक मूल्य होता है वो बढ़ता नहीं, क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो ये जो स्टेटमेंट है वो गलत है, इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट हमारा है twenty six, the capital that is consumed by economy और a firm in the production process is known as. कि जो उत्पादन प्रक्रिया होती है उसमें जो कैपिटल का यूज किया जाता है, ठीक है, कंज्यूम हम उसको करते हैं, तो उसको एक तरह से क्या कहा जाता है। तो देखिए कैपिटल का जब हम यूज करते हैं, पूंजीगत जो साधन होते हैं उनका अगर हम लगातार यूज करते हैं तो उनकी जो वैल्यू डाउन होती है उसको एक तरह से क्या कहा जाता है, डेप्रिसिएशन कहा जाता है, मूल्यह्रास कह सकते हैं या घिसावट व्यय कह सकते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा है twenty seven, who propound the opportunity cost theory of international trade. अंतरराष्ट्रीय व्यापार का जो सिद्धांत है, अवसर लागत सिद्धांत, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट थ्योरी जो है वो किसने दी थी, तो किसने प्रतिपादित किया था, सही आंसर हमारा जाएगा हेबरलन। ठीक है, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट हमारा है twenty eight, Which among the following is not correct, निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है। चार ऑप्शन हमारे पास में दे रखे हैं। Floating exchange rate system works on the market mechanism, बिल्कुल सही है। Floating exchange rate bears uncertainties and speculation, ये भी बिल्कुल सही है। तो देखिए फ्लोटिंग का मतलब क्या हो गया, डिमांड और सप्लाई के हिसाब से एक तरह से वो क्या होता है, चेंज होता रहता है, कहने का मतलब, ठीक है। फिर हमारा है थर्ड हमारा है economic and political factor and value judgement influence the choice of the exchange rate system, तो ये भी बिल्कुल सही है। The system of floating exchange rate requires comprehensive government intervention, ठीक है, इसमें गवर्नमेंट का जो हस्तक्षेप है उसकी आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है, अब ऑटोमेटिकली होता है, इसलिए सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट हमारा है twenty nine, which of, uh, which among below is not correct statement, निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है। तो Bretton Woods conference gave birth to two international organisation, एक तो आईएमएफ है और दूसरा वर्ल्ड बैंक है, तो ये बिल्कुल सही कथन है हमारा, ठीक है, सही स्टेटमेंट है। Theory of absolute advantage in international trade is given by Adam Smith, कि जो अंतरराष्ट्रीय व्यापार का निरपेक्ष लागत सिद्धांत है वो एडम स्मिथ ने दिया था, तो ये भी बिल्कुल सही है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा है pure and perfect competition is the same market structure, कि जो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार है उसमें और एक हमारा है शुद्ध प्रतियोगिता बाजार, तो दोनों के बीच में डिफरेंस होता है, दोनों सेम नहीं होते हैं। तो कौन सा करेक्ट नहीं है, ऑप्शन तीसरा। नेक्स्ट हमारा है तीसवा, terms of trade that relate to the real ratio of international exchange between commodities is called, कि जो व्यापार की शर्तें हैं वो वास्तविक अनुपात, ठीक है, जो इंटरनेशनल एक्सचेंज होता है वस्तुओं का, उनके बीच में वास्तविकता को कौन दर्शाता है, वास्तविक अनुपात को कौन दर्शाता है, तो व्यापार की जो आय शर्तें होती हैं, ठीक है, इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा, option C, income terms of trade. Next हमारा है thirty one, Who among the following indicate the concept of single factorial terms of trade? जो व्यापार की शर्तें हैं, एक घटकी व्यापार की शर्तें हम कह सकते हैं, एक पक्षी या एक घटकी व्यापार की जो शर्तें हैं उसकी अवधारणा जो है किसके द्वारा दी गई थी, जेकब वाइनर के द्वारा, ठीक है, इसलिए सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है thirty two, Infant industry argument in international trade is given in support of. शिशु उद्योग तर्क जो है वो अंतरराष्ट्रीय व्यापार की अवधारणा में किसके लिए दिया जाता है? ठीक है, किसको एक तरह से बचाने के लिए हम कह सकते हैं, तो संरक्षण की जो अवधारणा हम पढ़ते हैं उसके लिए जो प्रोटेक्शन की कंसेप्ट है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें हमारा ऑप्शन ए, ग्रांटिंग प्रोटेक्शन के लिए। नेक्स्ट हमारा है thirty three, which of the following is also known as International Bank for Reconstruction and Development. अंतरराष्ट्रीय स्तर में किस बैंक को, मतलब जो अंतरराष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक जो है वो किसको कहा जाता है? विश्व बैंक को कहा जाता है, वर्ल्ड बैंक को कहा जाता है। इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन हमारा सेकंड। नेक्स्ट है thirty fourth, which among the following is not a function of International Monetary Fund. निम्न में से जो अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष है उसका कौन सा कार्य नहीं है? चार ऑप्शन हमारे पास में दे रखे हैं, उनमें से हमको बताना है कि कौन सा कार्य इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ नहीं करता है। तो it serves a medium term and long term credit institution, it provide a mechanism for improving short term balance payment position. ठीक है, चार ऑप्शन हमारे पास में हैं। तो देखिए जो अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष है वो अल्पकालीन समय के लिए सहायता प्रदान करता है। तो सही आंसर जो हमारा है इसमें क्या पूछा है, नॉट ए फंक्शन ऑफ, तो सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट हमारा है thirty five, the new World Trade Organization, विश्व व्यापार संगठन, विच रिप्लेस द गेट, ठीक है, जो एक तरह से गेट की जगह स्थापित हुआ है वो कब आया है? ठीक है, केम इनटू इफेक्ट फ्रॉम, कब से प्रभावी हुआ है। कहने का मतलब विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की जो स्थापना है वो कब हुई थी? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट जनवरी 1995 को। तो ये देखिए हमारे 35 क्वेश्चन जो है हमने सोल्व किए हैं। एक क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। A change in fiscal policy affects the balance of payment through, कि जो राजकोषीय नीति होती है उसमें परिवर्तन जो होता है वो भुगतान संतुलन को, बैलेंस ऑफ पेमेंट को किस तरीके से प्रभावित करेगा। फिस्कल पॉलिसी, ठीक है, वो बैलेंस ऑफ पेमेंट को किस तरीके से प्रभावित करेगी, करंट अकाउंट को जो चालू खाता उसको प्रभावित करेगी, या फिर पूंजी खाते को, कैपिटल अकाउंट को, या फिर करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट दोनों को प्रभावित करेगी, या फिर दोनों में से किसी को भी नहीं। जो फिस्कल पॉलिसी है वो करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट दोनों को प्रभावित नहीं करेगी। तो इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है।